हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। इस वाले वीडियो में हम लोग जो है शब्द देखेंगे कि कौन सा किस भाषा का शब्द है। ये वाले क्वेश्चंस आपके यूपी ट्रिपल एस सी और यूपी पुलिस की विभिन्न परीक्षाओं में आते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि जो है अरबी भाषा, तो ये जो सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन वाला एरिया रहता है अरबी, फारसी और तुर्की, इन सब शब्दों में जो है थोड़ा डिफरेंस रहता है। यही वाली चीज़ हम लोग देखेंगे। तो ये जो इसकी ट्रिक है ये है, इसमें अजीब आदमी औरत कर्ज लेकर कुर्सी पर बैठे ईमानदार हलवाई की कीमती दुकान पर जहाज से नहर पार करके आए। तो ये अरबी शब्द कौन कौन से हो जाएंगे? अजीब, आदमी, औरत। यहाँ पर कि यह कह लीजिए आदमी एंड औरत, तो आदमी और औरत ये अरबी भाषा के शब्द हैं। कर्ज, फिर लेकर इसको काट दीजिए, कुर्सी काट दीजिए इसको, फिर बैठे वाला भी काट दीजिए, ईमानदार, हलवाई, फिर कीमती, दुकान, जहाज, नहर पार करके आए। इतने सारे शब्द जो हो जाएंगे ये सारे अरबी शब्द के हो जाएंगे। अब इसके अलावा जो है अरबी के शब्द वो होते हैं जिनमें अधिकतर दा लगा होता है, जैसे कि दवा, दिमाग, दुनिया। इसके अलावा दरवाज़ा, जो द वाले शब्द होते हैं ये अरबी भाषा के शब्द हैं। और एक शब्द hindi बहुत पूछा जाता है, hindi किस भाषा का शब्द है? ये अरबी भाषा का शब्द है। इसके अलावा अल्लाह और मौलवी भी होता है। तो इतने शब्द आपके अरबी भाषा के हो गए। इसके अलावा हम देखेंगे अब फारसी भाषा के शब्द कौन कौन से हैं। फारसी भाषा के शब्द हो जाएंगे कमीना आवारा तानाशाह ने आराम से चश्मा लगा पर लगाकर चादर पर बैठे खामोश गिरफ्तार गवाह के पैजामे में आतिशबाजी की आवाज़ से तमाशा बना दिया। तो ये लाइन है कि कमीना आवारा तानाशाह, इतने शब्द हो गए आपके फारसी के। इसके बाद में आता है आराम, फिर चश्मा लगाकर बैठे चादर, खामोश, गिरफ्तार, गवाह, पजामा, आतिशबाजी की आवाज़ से तमाशा। इतने आवाज़, फिर एक आवाज़, ये शब्द हो गए आपके फारसी के। क्या लाइन है? कमीना आवारा तानाशाह ने आराम से चश्मा लगा लगाकर चादर पर बैठे खामोश गिरफ्तार गवाह के पजामे में आतिशबाजी की आवाज़ से तमाशा बना दिया। ये हो जाएगा। और इसके अलावा जो है एक शब्द है खुदा, ये शब्द फारसी का आता है। अगर जो अल्लाह कहेंगे तो ये अरबी भाषा का शब्द हो जाएगा। तो अल्लाह और खुदा में थोड़ा अंतर है, ये ध्यान रखिएगा। अब आता है तुर्की भाषा का शब्द। तुर्की भाषा में एक शब्द तो उर्दू काफ़ी प्रचलित है।
hindi जो है अरबी भाषा का शब्द है, लेकिन उर्दू जो है तुर्की भाषा का शब्द है। अब देखिए इसकी ट्रिक क्या है। ट्रिक है कि बहादुर बेगम बीवी ने कैंची, चाकू, तोप, तमंचा, बारूद चलाकर कुर्ते में सुराग कर लाश बना दिया। ये इसकी ट्रिक है। तो क्या हो जाएगा? बहादुर बेगम बीवी कैंची, चाकू, तोप, तमंचा, बारूद, ये सब चलाकर कुर्ता, कुर्ते में सुराग कर लाश बना दिया। इतने शब्द हो जाएंगे आपके तुर्की के। यही सब अधिकतर एग्जाम में पूछा जाता है। और ये कुर्ता और पैजामा थोड़ा लोगों को जो है कंफ्यूजन रहता है। जो पजामा शब्द है, यहाँ पर देखिए, जो पजामा शब्द है, पजामे में आतिशबाजी करके जो है आग लगाई गई थी, ये जो है फारसी भाषा का शब्द है। और कुर्ते में बीवी ने जो है कैंची, चाकू, तोप, तमंचा चला के जो है सुराग कर दिया है। तो जो कुर्ता है ये तुर्की भाषा का शब्द है। अब इसके अलावा आता है कि पुर्तगाली भाषा का शब्द कौन सा है। पुर्तगाली भाषा के लिए ट्रिक देख लेंगे हम लोग कि गोदाम में इस्पात की अलमारी में रखे इस्ती की हुई कमीज, तौलिया, चाबी खो जाने से, चाबी खो जाने से मिस्त्री ने काजू के गमले में लगी आलपिन से दरवाज़ा खोला। कौन कौन से आपके शब्द आ गए? गोदाम में इस्पात, यानी गोदाम और इस्पात में रखी अलमारी, अलमारी, स्त्री, स्त्री होता है प्रेस करने वाला, स्त्री की हुई कमीज, तौलिया जो है ये दो अलमारी में रखे थे, इस्पात की अलमारी थी और उसको उसमें रखे हुए थे, इसकी चाबी खो गई, यानी चाबी एक शब्द हो गया। के बाद शब्द आता है मिस्त्री। मिस्त्री ने कैसे जो है दरवाज़ा खोला था इसका? काजू के गमले में लगी हुई आलपिन, काजू गमला आलपिन जो है इससे अलमारी खोली। तो इतने शब्द हो जाएंगे आपके पुर्तगाली। इसके अलावा एक शब्द काफ़ी ज़्यादा पूछता है, रिक्शा। रिक्शा, तो जो रिक्शा शब्द है ये शलजम वाला शाह है, रिक्शा शब्द है ये जो है जापानी शब्द है, ये जापानी शब्द है, ये याद रखना है। और एक दूसरी कुछ चीज़ें पूछता है, कौन सा देशी भाषा का शब्द है, देशी भाषा का शब्द। तो जितने जो वस्तुएं हमारे भारत में पाई जाती हैं विदेश में कहीं नहीं पाई जाती हैं, वो सारे आपके देसी भाषा के शब्द हो जाएंगे। जैसे कि धोती है, लोटा है, कमंडल है। तो इस तरह के जितने शब्द आप कहीं भी एग्जाम पर देखिए जो कि केवल भारत की विशेषता है, या फिर ऐसे समझ लीजिए कि जो गांव में पाया जाता है, जैसे कि गांव में झबई है, गोबर है, ये सारे शब्द जो हैं आपके देशी भाषा के शब्द हो जाएंगे। झबई होता है डलवा टाइप का, डलवा, डलवा शब्द भी जो है आपका देशी शब्द है। तो ये सारे शब्द हो जाएंगे देसी। तो ये एक वीडियो था जो कि शब्द पहचानने का तरीका था। अगर जो चैनल वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। Thank you.